हाय स्टूडेंट्स, मैं हूं ए आर और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel A R English lab. आज के लेक्चर में हम beside और besides इन दोनों के दरमियान डिफरेंस डिस्कस करेंगे, इसलिए हमने आज के लेक्चर को नाम दिए हैं difference between two words. Let's start. सबसे पहले हम बात करते हैं beside की। इसका उर्दू में मीनिंग होता है करीब, साथ या फिर पास। और besides इसका उर्दू में मीनिंग होता है अलावा या मा सिवाय। तो एग्जाम्पल्स पे आइएगा, आपको फौरन समझ में आ जाएगा। हमारे पास एग्जाम्पल नंबर वन है असद सैट beside आसिम, यानी असद आसिम के करीब बैठा था। तो यहां पे beside करीब के मीनिंग में आ रहा है, इसलिए यहां पे कहा जा रहा है असद सैट beside आसिम, यानी असद आसिम के करीब बैठा था। इसी तरह एग्जाम्पल नंबर टू है besides Asif everyone likes it. Asif के अलावा हर कोई इसे पसंद करता है। अब इस सेंटेंस में besides अलावा के मीनिंग में आ रहा है, इसलिए यहां पे कहा जा रहा है besides Asif everyone likes it, यानी आसिफ के अलावा हर कोई इसे पसंद करता है। तो ये था जी हमारा आज का टॉपिक, जिसमें हमने beside और besides इन दोनों के दरमियान डिफरेंस डिस्कस किया। I am sure आज का टॉपिक आपको समझ में आया होगा। अगर आपको इस तरह के किसी भी टॉपिक में प्रॉब्लम हो तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करें, हम आपके लिए वो लेक्चर अपलोड कर देंगे। इस तरह के मज़ीद अच्छे लेक्चर्स देखने के लिए आप हमारा YouTube channel A R English lab ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। Thank you, bye bye.